Hello hello hello, welcome welcome welcome, very good evening to all of you. एक बार वॉइस कंफर्म कर दीजिएगा, आप सभी को आवाज आ रही है हमारी और वीडियो क्वालिटी क्लियर है। अगर सब कुछ बढ़िया है तो एक बार फटाफट कंफर्म करें ताकि सेशन को आगे बढ़ाया जा सके। और जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप्स में फटाफट बता दो कि सेशन शुरू हो गया, जल्दी से पहुँच जाए लोग फटाफट। वॉइस कंफर्म कीजिएगा please. Very good evening to all of you. All clear, thank you so much for confirmation Anshul, thank you so much. Okay guys, so दोस्तों अभी अगर आप लोगों ने देखा होगा, जैसे ही आपको लिंक्स मिली होंगी, जैसे सेशन के बारे में कुछ कुछ देखने को मिला होगा टॉपिक, तो आपको लगा होगा कि SSC और Bank कैसे crack होगा। आप में से ज़्यादातर लोग एक्चुअली काफ़ी दिनों से मुझे खुद को बोल रहे थे कि सर SSC का पेपर भी आ रहा है, थोड़ा सा वो टॉपिक्स भी ले लो, SSC का पेपर आएगा, इतनी सारी वैकेंसीज है, बैंकिंग में इस बार वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है, तो दोनों एग्जाम्स और एकदम सब कुछ ऐसा लग रहा है सामने आई गया, November full of bank exams, दिसंबर इस बार SSC ही SSC होने वाला है, तो क्या होना चाहिए, क्या करें सर, तैयारी दोनों कर रहे हैं, फॉर्म भी भरी दिए वैकेंसी देख के, इस बार Bank वालों ने भी SSC वाले फॉर्म भरे हैं, तो काफी कुछ इस तरह के डिस्कशंस चल रहे थे हम लोगों के बीच में, प्रॉब्लम्स आप लोगों की तरफ से आ रही थी, क्वेश्चन शूट हो रहे थे, तो टीम को बताया गया कि भाई ऐसा ऐसे प्रॉब्लम हो रही है बच्चों को, कुछ कुछ चीजें हैं, तो यस इसीलिए सेशन हो रहा है। एंड मैं welcome करूंगा सुमित सर का भी। Sumit
Thank you sir, thank you. Welcome dear students, सब लोग कैसे हैं आप लोग? बेटा एक बार सब बच्चे कंफर्म कर देना, सब ऑडियो वीडियो फाइन चल रहा है ना? जितने बच्चे भी क्लास देख रहे हैं, इस सेशन को अटेंड कर रहे हैं, क्या सर आवाज़ ठीक से आ रही है अब तक भी मेरी?
जी।
ओके, तो आज का सेशन बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बड़ा ही आवश्यक है, जिसमें अपन SSC और Bank के बारे में बात करने वाले हैं कि दोनों, सर बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल भी आता है। पहला क्वेश्चन मैं ही आपसे पूछ लेता हूं, जो बच्चे हमसे अक्सर पूछते हैं कि क्या SSC और Bank की प्रिपरेशन को हम एक साथ कंटिन्यू कर सकते हैं क्या? ये I think बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल आता है कि जो बच्चा Bank की तैयारी कर रहा है उसको लगता है कि साथ-साथ हमें SSC भी ट्राई करना चाहिए, या जो बच्चे SSC की तैयारी कर रहे हैं उनको लगता है कि हमें साथ-साथ में Bank का एग्जाम भी अटेम्प्ट करना चाहिए। तो मतलब एक कॉमन क्वेश्चन है ये बच्चों का कि क्या हम दोनों को एक साथ फॉलोअप लेकर चले, अगर चले तो कैसे चलें, क्या करना होगा सर? इस बारे में अपन बात करते हैं ताकि बच्चों को इसके बारे में बहुत सारा आइडिया लग पाए कि क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए।
सर जैसा कि अ, अभी इस बार SSC में मेजर चेंजेस हुए हैं पैटर्न में, तो मेरा हमेशा से एक मानना रहा है कि कोई भी एग्जाम होता है तो उसमें जो वेटरन्स होते हैं, जो 2 साल, 3 साल, 4 साल से तैयारी कर रहे हैं, उनको हमेशा एक एडवांटेज होता है कि उनको काफ़ी एक्सपीरियंस आ चुका होता है।
जी।
और नया बच्चा जब एग्जाम ट्राई करने जाता है तो उसको लगता है कि ये पैटर्न पे सब लोग काफ़ी मतलब अभ्यस्त हैं, प्रैक्टिस्ड है, बहुत सारे मॉक्स दे चुके हैं, 2-3 साल का एग्जाम देने का एग्जाम हॉल प्रेशर जो होता है वो हैंडल करना आता है।
राइट। यूज़्ड टू
मगर जैसे ही जब पैटर्न चेंज होते हैं तो मुझे लगता है कि उस समय बहुत बड़े-बड़े धमाके होते हैं और बहुत बड़े-बड़े टर्न अराउंड्स होते हैं जब पैटर्न चेंज होते हैं, क्योंकि पैटर्न चेंज होते ही सब इक्वल हो गए एक बार तो।
राइट। बिल्कुल, नया बच्चा पुराना सब सेम हो गया।
क्योंकि अब किसी को नहीं पता पहले से कि इस बार क्या होने वाला है, कैसा आएगा, सबको पेपर के बाद ही आइडिया लगेगा। उससे पहले हम चाहे जो भी पढ़ा लें, वो भी हम अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से, अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब से एक चीज प्रेजेंट कर रहे हैं, वो पता नहीं है कि पेपर में इस बार क्या आने वाला है, किसी को नहीं पता।
राइट।
तो एक वो डर वाला फैक्टर मुझे लगता है कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के अंदर खत्म होना चाहिए कि यार मैं तो एक साल से या पहली बार तैयारी कर रहा हूँ, यार मैं तो बैंकिंग वाला था, मैं SSC का फॉर्म भर दिया तो कोई जो SSC के पुराने मंझे हुए खिलाड़ी हैं, 3 साल में एक बार वो वाली रैंक भी आ गई थी थोड़ी सी, थोड़ा पीछे रह गया तो इस बार तो वो आग लगा देगा, ऐसा कुछ नहीं है।
राइट, राइट।
अब आपको भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो मेरे हिसाब से ये साल तो काफी लकी है अगर इस साल किसी ने फॉर्म भरे हैं SSC के लिए एंड प्रिपेयरिंग वेल, तो मेरे हिसाब से डरने वाली जरूरत तो वो वाला फैक्टर तो हटा ही देना चाहिए सर।
बिल्कुल स-, सही बात है। इस बार तो ये है कि जो नया बच्चा है पुराना है सब सेम है, एग्जाम का पैटर्न चेंज है तो सबके लिए चेंज है वो। तो ऐसा नहीं है कि, अ, कुछ बच्चे उसके लिए पहले जानते हैं क्या आएगा, सबके लिए एग्जाम में जाकर ही मतलब चीज़ सामने आएंगी कि हाँ भाई इस बार SSC ने ये काम कर दिया। तो ये सर काफ़ी चीज़ें देखो सिमिलर भी हो रही हैं। अपन अगर बात करें तो SSC और Bank लगभग लगभग सेम पैटर्न की ओर फॉलो कर रहे हैं अब। ये लाइक Bank में भी सेम कहानी है, प्री और मेंस में रीजनिंग मैथ्स है, जीके है, सब चीज़ें सेम है, नंबर ऑफ क्वेश्चन भी ऑलमोस्ट सबके बराबर ही हैं। तो कहीं ना कहीं चीज़ें अब SSC भी Bank की तरह सेम कंसेप्ट को फॉलो करने लगा है। पहले बड़ा वेरिएशन था मेंस में, हम जानते हैं SSC में केवल मैथ्स और इंग्लिश थी, लेकिन अब इन्होंने एग्जैक्ट बैंकिंग की तरह सेम चीज़ें अप्लाई कर दी हैं। वही चारों सब्जेक्ट हैं, सबके नंबर ऑफ क्वेश्चन भी ऑलमोस्ट इक्वल हैं, एकदम इक्वल तो नहीं है, लगभग बराबर है, मैथ्स के और रीजनिंग के बराबर हैं, थोड़े इंग्लिश के ज़्यादा हैं, जीके के बराबर हैं, थोड़ा कंप्यूटर भी डाल दिया। तो कहीं ना कहीं Bank और SSC में अब सिमिलरिटी देखने को मिल रही है हमें। और ये भी मान सकते हैं कि टॉपिक भी आपस में थोड़े बहुत, अ, मिक्स होने चाहिए, थोड़े बहुत टॉपिक भी आपस में एक साथ आने चाहिए। जैसे बैंकिंग में मेंस की रीजनिंग आती है, तो अब SSC में मेंस में क्या आएगा, तो कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि हमें लगता है कि चेंज होगा, कि बिल्कुल कहानी बदल जाएगी, टॉपिक एक भी पुराना नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन थोड़ा बहुत लेवल है उसको ऊपर नीचे करेंगे, वो मतलब बनता भी है करना।
Bank का क्वेश्चन टफ होता है क्या? ऐसा कुछ नहीं है विकास, Bank का क्वेश्चन टफ होता है क्या? हाँ, अगर अपन SSC के कंपैरिजन में बात करें थोड़ा फर्क है। काफी मतलब टॉपिक्स ऐसे हैं जो केवल Bank वाले एग्जाम में ही आते हैं और उनका लेवल भी काफी अच्छा आता है। और SSC में मतलब रीजनिंग थोड़ी कॉमन लेवल की आती है जो अपन देखते हैं नॉर्मल जितने भी एग्जाम होते हैं, सीजीएल का हो, सीपीओ का हो, सब चीजें नॉर्मल लेवल की आती हैं। ऐसा बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड या बहुत ज्यादा डिफिकल्ट आने की उम्मीद नहीं है Bank में, SSC में। ताकि मेंस का एग्जाम है, प्री का एग्जाम है, सिलेबस आपका ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, दोनों बातें आप लोगों के लिए लगभग सेम है। बाकी बताइए सर, आप क्या कहना चाहते हैं?
यहाँ पर एक चीज, जैसे बच्चे कुछ लोग पूछते हैं काफी, जो लोग आपस में एक दूसरे को नहीं जानते, जैसे बैंकिंग वाले SSC को प्रॉपरली नहीं जानते या फिर SSC aspirant जो बैंकिंग को ढंग से नहीं जानते, उनके लिए मैं एक चीज बोल सकता हूँ कि जो आपका SSC का सिलेबस है वो बहुत ज्यादा वास्ट सिलेबस है।
जी।
बैंकिंग का सिलेबस वास्ट नहीं है, मगर बैंकिंग के सिलेबस में जो चीजें हैं, मैं स्पेशली क्वांट और रीजनिंग के बारे में गारंटी से बोल सकता हूँ ये चीज, जो क्वांट और रीजनिंग के सिलेबस बहुत वास्ट नहीं है, SSC का सिलेबस बहुत बड़ा है, मैं भी बता रहा हूँ, मगर बैंकिंग में जितना लिया गया है ना वो बहुत हाई लेवल तक जाता है। वो बैंकिंग में सिलेबस, ये दोनों में सबसे बड़ा फर्क है।
जी।
जैसे बैंकिंग में जो पजल्स है ना, वो पजल्स बहुत खींच के आने लग गई मेंस में, तो मतलब ऐसी ऐसी पजल्स आ रही, क्या बताऊं मैं, 25 मिनट 20 मिनट में एक एक पजल बने, ऐसी पजल डालने लग गए।
फर्क है। जी।
डीआईज कैट वाली डीआई उठा उठा के डाली जा रही है Bank में, आराम से डल रही है कैट की डीआई। तो बैंकिंग में सिलेबस, अब जैसे बैंकिंग में एडवांस मैथ्स नहीं है, मगर जो मैथ्स है वो कैट के एकदम इक्विवेलेंट डाल रहे हैं वो लोग Bank में, मेंस में बिल्कुल डाल देते हैं कैट की डीआई उठा के।
राइट राइट
तो वही चीज है यहाँ पर, सिलेबस मतलब ऐसे चलता है मगर ऐसे एकदम हाई लेवल तक जाता है। आप डायमेंशन अगर समझने की कोशिश करोगे ना थ्री में, तो बैंकिंग का सिलेबस इतना है मगर डायमेंशन यहाँ तक पूरे ऐसे भर जाएंगे, और SSC का पूरा ऐसे फैला हुआ सिलेबस है, उसका साम्राज्य है पूरा, मतलब इतना ज्यादा डिटेल में कहीं से कुछ भी पूछ लेगा, कोई सी थ्योरम लगा देगा।
राइट। राइट।
वैसे ही रीजनिंग में कभी कुछ भी काट दिया पेपर, कहीं फोल्ड कर दिया, कुछ भी कर सकता है, उसका कोई लिमिट नहीं है, कुछ भी कर सकता है, वो इमेजिनेशन है उसकी।
राइट।
बैंकिंग में इतना नहीं होता, बैंकिंग में सिलेबस इतना फैला हुआ नहीं है, मगर लेवल बहुत अच्छा खासा है। तो ठीक है।
हाँ, लाइक पजल है, सीटिंग अरेंजमेंट है, इनपुट आउटपुट है, इनसे ही नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत आ जाते हैं। अगर तीन चार टॉपिक पे बच्चा कमांड करेगा तो इनसे ही उसको मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। इनसे ही वो मतलब सिलेबस का 60-70% तक एरिया कवर कर लेता है। जबकि SSC में क्या होता है, ईच टॉपिक का एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, बस यहीं तक बात सीमित होती है, यहीं तक कहानी आती है।
नहीं। जी।
तो सर बताइए नेक्स्ट बच्चों का जो भी सवाल है, डाउट है, जिसके बारे में बात कर सकते हैं अपन।
सर मेनली जो कंसर्न आ रहे हैं वो यही है कि अब चूंकि एक महीना बचा है लगभग, अभी सबको ज़्यादातर SSC का ही है, क्योंकि SSC के एग्जाम काफ़ी एक कॉन्सेंट्रेटेड टाइम में होते हैं, बैंकिंग एग्जाम काफ़ी फैले हुए हैं। जैसे पिछले तीन महीने से हम लोग फेस कर ही रहे हैं लगातार एग्जाम्स, और एग्जाम्स भी बहुत ज़्यादा है बैंकिंग में एक्चुअली। जैसे हाँ, अभी पाँच छः एग्जाम हो चुके हैं ऑलरेडी, और इस महीने और अभी तीन एग्जाम होने हैं।
राइट राइट राइट।
दो तीन एग्जाम इस महीने है, दो तीन एग्जाम अगले महीने, तो बैंकिंग का तो मतलब छह सात महीने का सीजन होता है पूरा, हर साल होता है। मगर SSC is like festival, SSC का जब एग्जाम आता है तो इट इज लाइक फेस्टिवल, साल में हो सकता है कभी कभी दो साल तीन साल में भी एक बार आए वो, जब एग्जाम आएगा तो, क्योंकि डेट्स वगैरह कुछ ना कुछ इश्यू हो जाते हैं।
जी।
और इस बार एक्साइटमेंट लेवल इतना है SSC का, मतलब मैं बैंकिंग की क्लास ले रहा हूँ उसमें भी SSC की बातें हो रही है, इतना एक्साइटमेंट लेवल चल रहा है क्योंकि number of vacancy is like gold mine, ऐसा लग रहा है गोल्ड गोल्ड माइन खुल गई है इस बार कोई और लूट मचेगी
गोल्ड राइट सर। 37,000 का बताया इन्होंने आइडिया की वैकेंसी होनी चाहिए इस बार।
और भी बढ़ सकती है, मे इंक्रीज अभी भी।
बढ़ सकती है।
तो वो ये ऐसा लग रहा है गोल्ड माइन खुल गई है, मगर दिक्कत यह है कि गोल्ड माइन है तो सही, मगर ऐसा नहीं है कि बस सबके लिए सीट बटने वाली है, ऐसा नहीं होने वाला।
राइट, राइट।
मेहनत फिर भी लगेगी, बहुत बड़ी मेहनत लगेगी, क्योंकि जितना बड़ा स्टेक उतने ज्यादा मतलब रिस्क फैक्टर्स और चांसेस भी बढ़ जाते हैं, तो मेहनत भी बढ़ानी पड़ेगी।
सब चीजें।
तो सबका एक ही कंसर्न मेन आ रहा है कि एक महीने में ऐसा क्या कर दें कि एक दिसंबर से जो होने वाली है यात्रा उसमें कुछ ऐसा कर दें मचा देंगे हम, ऐसा क्या सर एक महीने में कर दें, सबका क्वेश्चन यही आ रहा है मेनली अभी।
देखो एक सर देखो एक महीने में अगर हम सोचें कि स्टार्ट करके पूरा करें तो संभव नहीं है, मोस्ट प्रोबेबली नहीं होता ऐसा कि हमें SSC का सिलेबस कवर करने के लिए प्रॉपर टाइम चाहिए, क्योंकि आपको पता है सर मैथ्स में अर्थमेटिक भी है, एडवांस भी है। अब बच्चा जो बैंकिंग पढ़ रहा है उसने अर्थमेटिक ऑलमोस्ट कवर की होती है, लेकिन लाइक नंबर सिस्टम है या आप ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, अलजेब्रा, इन पर उसने काम थोड़ा बहुत किया भी हो सकता है, लेकिन उस लेवल का नहीं किया होता। जो चीज़ मतलब हमें वास्तव में, अ, SSC के लिए चाहिए वो नहीं है। अब बच्चा सोच रहा है कि क्या मैं दोनों के सब्सक्रिप्शन लूँ या क्या करूँ, तो उसमें ऐसा भी नहीं है कि आप दोनों के लिए करें। आपके पास बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं, मतलब Unacademy प्लेटफॉर्म की ये बहुत सारी बढ़िया खूबसूरती है कि जो बच्चा पेड चीज़ों को बाई नहीं कर सकता या किसी कारण से प्लस सब्सक्रिप्शन पे नहीं जा सकता, उनके लिए मतलब फ्री में बहुत बहुत बड़ा कंटेंट अवेलेबल है। चाहे वो यूट्यूब की क्लास मान लो, चाहे आप SSC के या Bank के टॉप एजुकेटर्स हैं उनकी स्पेशल क्लास मान लो, रेगुलर बेस पे क्लासेस होती हैं। यकीनन मतलब डेली बेसिस पर ना बहुत सारा बच्चे को फ्री कंटेंट मिलता है। तो वो इस एक महीने में जितना हो सके उतने प्रीवियस ईयर के पेपर अटेम्प्ट करने का प्रयास करें।
जी।
अभी SSC में जैसे हमारी कैटेगरी में सर मैं डेली बच्चों को सुबह 8 से 9 एक प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व कराता हूँ मॉर्निंग टाइम पे, 8 A M to 9 A M पे फ्री क्लास का एक पूरा 25 क्वेश्चन का सेट होता है जिसको हम लोग सॉल्व किया करते हैं डिटेल में, कि जैसे पेपर जो ओरिजिनल आएगा बिल्कुल उसी थीम का पेपर, तो वैसे ही सिमिलर आपको मैथ्स का भी या जीएस का भी या इंग्लिश का भी टॉप एजुकेटर का मिल जाता है फ्री में। और सेम कहानी यही आपको शायद Bank में मिलती होगी जहाँ पे टॉप एजुकेटर्स आपको फ्री क्लासेस प्रोवाइड करवाते हैं। वो यूट्यूब पर भी होती हैं, वो स्पेशल भी होती हैं।
जी।
और इवन तो सर अब तो ये है कि प्लस कोर्स को बच्चा फ्री में पढ़ सकता है। भाई Unacademy से इतनी बच्चों को फैसिलिटी मिल रही है, इतना ज़्यादा बेहतर काम मिल रहा है कि कंटेंट जो आपको बेहतरीन से बेहतरीन मिलता है live class में, पेड क्लास में, उसको भी फ्री में आप पढ़ सकते हैं।
अब सवाल आता है फ्री में कैसे पढ़ेंगे? तो फ्री में पढ़ने के लिए Unacademy लेकर आता है आपके लिए गवर्नमेंट एग्जाम के पेपर। जैसे अभी तारीख शायद छह को होगा, छह नवंबर को, छह नवंबर को Scholarship test है।
6 नवंबर को है scholarship test bank and SSC both.
अब ये Scholarship test में क्या होता है कि जितने भी बच्चे पेपर देंगे उनमें से बहुत सारे बच्चों को Unacademy पर मिलती है स्कॉलरशिप हंड्रेड परसेंट, मतलब एक रुपया भी नहीं देना आपको, और आप पूरी हमारी प्लस क्लास को अच्छे से पढ़ सकते हो, ट्राई कर सकते हो।
बिल्कुल।
तो ये सब चीजें होती हैं सर। देखो बच्चे को ये है कि SSC का पेपर या Bank का पेपर डिफरेंस तो है, हम ये नहीं कह सकते कि Bank की तैयारी कर रहा है तो SSC बिना पढ़े हो जाएगा, बिना पढ़े तो कभी नहीं होगा, पढ़ना तो पड़ेगा ही। तो आपको ना सबसे पहले ये एक, एक स्ट्रेटजी अपनी बनानी चाहिए कि मैं इस एक महीने में पूरा सिलेबस तो कवर नहीं कर सकता। अगर मैं सोचूं कि SSC की मैथ्स की सारी क्लास पढ़ लूं या इंग्लिश की सारी पढ़ लूं या जीके सारा पढ़ लूं या रीजनिंग सारी पढ़ लूं, क्योंकि सर जीके बहुत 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 वाइड है हमारा। SSC का जीके मतलब समुंदर है, इसमें से क्या, हाँ कुछ भी, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, ज्योग्राफी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, कंप्यूटर है, करंट है, सब कुछ है जो इस दुनिया में है वो है मतलब।
कुछ भी पूछ सकते हैं ना, हिस्ट्री कोई से भी फ्रेम की हिस्ट्री, ज्योग्राफी बिल्कुल। 6 से 12th की एनसीईआरटी 6 से 12th की एनसीईआरटी सारी आनी चाहिए अगर करना ही है तो, सब कुछ आना चाहिए उसमें फिर।
हाँ, इतना तो मैं मानता नहीं कि एक महीने में कर पाना किसी के लिए मुमकिन होगा।
नो, नो।
तो बेहतर ये है कि पेपर सॉल्व करो जितने हो सकते हैं एक महीने में, तो उससे क्या होगा, आपको एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप भी होगा, आपको ये भी आइडिया पड़ जाएगा कि आपको ये भी आ, पूरी कहानी का जजमेंट हो जाएगा कि SSC के पेपर की नब्ज क्या रहने वाली है। हमें ये बात पता लगनी चाहिए कि SSC का जो भी एग्जाम होगा उसमें पहले जो एग्जाम हुए हैं लास्ट ईयर में, उससे लास्ट ईयर में एग्जाम का क्या ट्रेंड रहा है, किस प्रकार के सवाल बनते हैं और उन्हें एक बेसिक अप्रोच से कैसे ट्राई करना है, क्या उन पे कोशिश करनी है, क्या मेहनत करनी है। तो इस एक महीने के टाइम में बच्चे को लगभग लगभग मैं मानता हूं कम से कम 20 पेपर तो पूरे पूरे एग्जैक्ट फुल लेंथ के सॉल्व करने चाहिए। मतलब 20 पेपर फुल लेंथ के आप सॉल्व करोगे तो अपने को मान सकते हैं कि हाँ भाई ठीक ठाक आपको आइडिया पेपर के बारे में आ जाएगा और आप उनके बारे में थोड़ा बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे। सर बच्चे आपसे डिमांड कर रहे हैं कि एडवांस मैथ आप पढ़ा दीजिए उनको, ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री, इनके कोर्स आप बैंकिंग में करवाइए।
सर बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। वो अब वही है ना सर बैंकिंग में एक्चुअली ये है ना कि अब ये बैंकिंग वाले बच्चे हैं। अब बैंकिंग में ट्रिग्नोमेट्री बिल्कुल नहीं है।
राइट राइट
एक्चुअली नंबर सिस्टम और अलजेब्रा बैंकिंग में अब इंट्रोड्यूस होने लगता है, तो नंबर सिस्टम और अलजेब्रा तो मैं पहले ही करवा देता हूँ, मैं खुद से करा देता हूँ, बैंकिंग वालों को भी कराता हूँ मैं।
राइट।
क्योंकि उसके इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन आने लग गए हैं अब बैंकिंग में पिछले 2 साल से। मगर ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री ज्योमेट्री भी थोड़ा बहुत जो होता है वो तो ठीक है, मगर इन डेप्थ ज्योमेट्री जो SSC की है वो बैंकिंग में नहीं आती है और ट्रिग्नोमेट्री बिल्कुल नहीं है।
हम्म हम्म
तो अमन ने पूछा है ना, ये अमन मैं कोशिश करता हूँ कि ट्रिग्नोमेट्री या ज्योमेट्री के लिए आप लोग मुझे सजेस्ट कीजिए। देखो पूरा सिलेबस तो जैसा सर बोल रहे हैं ना, अगर पूरा सिलेबस पढ़ाने बैठ जाऊंगा तो एक महीने में आपका मतलब खाली टाइम मैं ही ले जाऊंगा अकेला, क्योंकि मैथ में इतना बड़ा हो जाएगा काम। तो इनफैक्ट अपन लोग ट्राई या तो ये कर सकते हैं कि मैं प्रीवियस ईयर के कुछ 10-20 साल के क्वेश्चंस आपको करवा दूं इन चैप्टर्स के, तो I think बहुत बड़ी उसमें मेरे हिसाब से काफी है ना।
राइट। हाँ सर, उससे बहुत हेल्प मिली है बच्चों को, काफी हेल्प मिल जाएगी, बिल्कुल।
मैं कुछ ऐसा कर देता हूँ आप लोगों के लिए 10 साल 15 साल ऐसा कुछ एक कंपाइलेशन बना के एक एक क्लास लगा दूंगा 4 घंटे 5 घंटे की एक एक टॉपिक की। तो I think उससे, क्योंकि मुझे लगता नहीं SSC में प्रीवियस ईयर पेपर बहुत बड़ी चीज होती है, क्योंकि SSC में काफी कुछ पैटर्न मैच कर जाता है, इसमें ऐसे नहीं है हर साल बहुत इनोवेटिव क्वेश्चन आता है, मैच कर जाते हैं पैटर्न्स काफी हद तक।
राइट सर, बिल्कुल सही बात है।
तो चलो मैं ऐसा कुछ कोशिश करता है ना सर?
70% तक एरिया मिल जाता है बच्चे को, प्रीवियस ईयर कर रखा है ना, तो 70% का एरिया बच्चे को सेम मिल जाता है। थोड़ा बहुत इनोवेटिव चीजें होती हैं, बहुत कम चांस वाली होती हैं।
तो जी मैं फिर वही करता हूँ, क्योंकि अब ऐसे पूरा ट्रिग्नोमेट्री अगर पढ़ाऊंगा शुरू से सारे एंगल फॉर्मूला बताऊंगा, मल्टीपल एंगल बताऊंगा, तो बहुत टाइम लग जाएगा। फिर तो ऐसा लगे 10 घंटा 12 घंटे ट्रिग्नोमेट्री का मॉड्यूल बन जाएगा आप लोगों के लिए। तो मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए कि प्रीवियस ईयर्स के सेट बना देता हूँ मैं, कि 10 साल का बना लेते हैं हम लोग, और वो फिर क्या कर लेते हैं, ट्रिग्नोमेट्री का बना लिया, ज्योमेट्री का जो भी मतलब बैंकिंग से इंटरसेक्टेड टॉपिक है ना, जो बैंकिंग में नहीं है, उन टॉपिक का कर लेते हैं। अर्थमेटिक वगैरह तो आप इतना डिटेल पढ़ते हैं, आपको जरूरत भी नहीं है उसके लिए, पढ़ना भी मत उसके लिए तो अलग से। तो चलिए ये काम हो जाएगा, ये डन हो गया, सेशन का फायदा हो गया कि ये आउटपुट आ गया मेरे लिए, इंस्ट्रक्शन आ गया आप लोगों के लिए, ग्रेट।
राइट।
ये क्या है sir, S B I PO SSC CGL दोनों दिसंबर में है। ओके, मेरा सीजीएल मॉक्स में 130 से 35 बन रहे हैं, तो एसबीआई पीओ छोड़ दूं क्या? मतलब एसबीआई पीओ की तैयारी छोड़ दोगे आप?
तैयारी छोड़ना तो एकदम सही काम नहीं है दोस्त, लेकिन अगर मॉक टेस्ट में 130-35 बन रहे हैं तो आपको उसकी तैयारी थोड़ा और बूस्ट करनी चाहिए कि आप उसको 140, 145 तक खींच पाओ।
हाँ।
अगर 130 नंबर आज आपके हैं तो एक महीने में 140 के पार आप जा सकते हो बड़े प्यार से, और मेरे हिसाब से इतना स्कोर प्री के लिए आपका सफिशिएंट होगा। ये मतलब प्री आपका क्वालिफाइंग हो जाएगा, और इस बार तो वैसे SSC ने भी प्री क्वालिफाइंग कर दिया है, तो आपको यकीनन मतलब इस पर फोकस करके सीजीएल पर बढ़िया से अपनी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि ये स्कोर कोई कम नहीं है।
जी।
200 में से 130-35 नंबर आ रहे हैं, और अभी इसके बाद में होगा नॉर्मलाइजेशन, तो हो सकता है आपका स्कोर इससे और बूस्ट हो जाए, काफी आप इससे ऊपर तक पहुंच जाए। मेंस में ज्योमेट्री के क्वेश्चन आते हैं आजकल। हाँ, मेंस में क्यों भैया, प्री में भी आएंगे ना ज्योमेट्री तो SSC में
उसको कैसे करेंगे मैनेज? नहीं नहीं सर, बैंकिंग बैंकिंग की बात कर रहे हैं सर, बैंकिंग की बात कर रहे हैं वो।
ओनली Bank में आ रहे हैं, ठीक है।
हाँ हाँ, बैंकिंग सुमित, बैंकिंग की ऐसा है कि सर स्टूडेंट का नाम भी सुमित है, सो सॉरी सर।
हाँ हाँ सर, समझ गया समझ गया, नो इशू सर।
जी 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 जी। अ, तो ऐसा है कि या तो आप क्लासेस मेरी फॉलो कर नहीं रहे, मे बी आप कहीं और पढ़ रहे होंगे। तो हम लोग जो ज्योमेट्री बैंकिंग में आती है जितनी यूजफुल, वो हम लोग करते हैं क्लासेस में, तो उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको अलग से कोई सोर्स ढूंढने की जरूरत नहीं है। बैंकिंग में इतनी टिपिकल थ्योरम्स वगैरह नहीं है, जो बेसिक ज्योमेट्री है वो आपको मेरी क्लास में कवर मिल जाएगी मेंसुरेशन के साथ में। सो नो इश्यू। और कुछ बच्चे पूछ रहे थे जो सर आप ट्रिग्नोमेट्री और उसका बोल रहे हो कि प्रीवियस से कराओगे तो कहाँ कराओगे, टेंशन मतलब पेड में नहीं होगा, उसके लिए कोई अलग से आपको पैसे का सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कराऊंगा वो यूट्यूब पर ही कराऊंगा, चिंता ना करें आप, ठीक है, ताकि सबके लिए एक्सेसिबल रहेगा, free of cost, don't worry.
Right. तो और सर बच्चों के कोई सवाल आपके बेटा, कोई भी? Matching DI and one shot algebra, बहुत बढ़िया।
अच्छा अच्छा, देखे देखे वीडियो इनके, चलो बहुत अच्छी बात है। तो ज्योमेट्री भी आपको जो रिक्वायर्ड है वो उन्हीं लेक्चर से मिल जाएगी, अलग से कोई बैंकिंग के लिए मत करना, अलग से कुछ भी इन डिटेल आता नहीं है कुछ भी, जो आएगा बेसिक कवर हो जाएगा वो।
राइट।
अच्छा आप लोग ये तो बताओ, सब लोगों ने 6 नवंबर के लिए एनरोल किया है कि नहीं किया अभी तक, ये तो बता दो भैया, कब पेपर है, कब टाइमिंग है?
क्योंकि वो टेस्ट बड़ा शानदार होने वाला है, उसमें प्राइजेस भी बहुत है इस बार तो पांच करोड़ तक का पूल है प्राइजेस का, जिसमें
हाँ तो वो बताओ तो सही, सबने किया है यस और नो तो लिखो फटाफट, यस और नो लिखो चैट में जो भी है। 6 नवंबर वाला टेस्ट डन है ना? हाँ कर लेना भैया, फटाफट एनरोल कर लीजिए। 6 नवंबर का बैंक एंड SSC बोथ के लिए ये डन है।
और इसमें तो अच्छे अच्छे प्राइजेस भी हैं, आपके लैपटॉप हैं, फाइव जी स्मार्टफोन्स हैं, ईयरबड्स हैं। यस।
एयरपोर्ट, हाँ यस।
पजल का बैच प्री के बाद करवाएंगे दोस्त। रीजनिंग का
सुमित सर आप जिस चैनल पर रीजनिंग का पीवाईक्यू करवाते थे अब नहीं करवाएंगे क्या आप?
बेटा पीवाईक्यू अपने होते हैं ना, अभी Unacademy चैनल है Unacademy Indradhanush, वहां स्पेशल क्लास, ये मतलब फ्री क्लास होती है, जिनमें नवंबर में आपका टाइम रहेगा फाइव टू सिक्स, पाँच से लेकर छह बजे की उस क्लास में आपको रेगुलर बेस पे एक एक पेपर रीजनिंग का मिलता जाएगा, उसे आप कर सकते हैं। और स्पेशल क्लास भी होती है सुबह आठ से नौ फ्री वाली, जो बच्चे प्लस पे नहीं है उनको फ्री क्लास भी मिल रही है, यूट्यूब क्लास भी मिल रही है। इस एक महीने में जबरदस्त तरीके में आप लोग प्रैक्टिस कर पाए, इसकी पूरी पूरी कोशिश, पूरी पूरी संभावनाएं लगातार की जा रही हैं। जी।
और बैंकिंग वाले बच्चों को भी बता देता हूँ साथ ही साथ में, क्योंकि सेशन हम दोनों का ही कर रहे हैं, मैं हम लोग ज्यादा थोड़ा SSC की तरफ फोकस हो गए क्योंकि हम लोगों को लगा कि ज्यादा आप लोगों की क्वेरीज आ रही है। बैंकिंग वाले बच्चे कल रात से परसों से लगातार क्वेरी आ रही है, सर आप मेंस नहीं कराओगे या प्री नहीं कराओगे, तो देखो मेंस तो हमेशा कराता ही हूँ, मेंस और प्री दोनों चलने वाला है एज पर डिमांड। और वो ये रहेगा कि फ्री क्लासेस बहुत ज्यादा बढ़ा दी है मैंने आपकी, इस महीने डेली लगभग 3 फ्री क्लास रहेंगी, दो या 3 पेड रह रही है वो अलग, उसकी मैं बात करूंगा नहीं पेड क्लासेस की, क्योंकि वो बच्चों को पता होती है। फ्री क्लासेस भी अपन डेली 2 से 3 मिनिमम करेंगे करेंगे। तो ये जो अपना चैनल है, सर ने बताया ना अभी, जहां पर आप है, काफी लोग उसी चैनल पर होंगे, बाकी लोग इधर उधर दूसरे चैनल्स पे भी हैं। Unacademy Indradhanush, तो Unacademy Indradhanush पे शाम को 8 बजे आपको पता है मेरी क्लास चलती है, तो अल्टरनेट कर दिया मैंने, सुबह 10 बजे अपने वाले पे लेता हूँ, तो एक दिन अगर सुबह मेंस का फ्री सेशन होगा तो शाम को यहाँ पर प्री का सेशन डाल दूंगा, सुबह अगर प्री का सेशन होगा तो शाम को मेंस का डाल दूंगा। मेंस में चलेगा आईबीपीएस पीओ मेंस, जो कि आपका छब्बीस अक्टूबर, छब्बीस नवंबर को होना है सॉरी, और साथ ही साथ में प्रीलिम्स के लिए चलेगा एसबीआई क्लरिकल का डेली एक मॉक टेस्ट।
तो मतलब सुबह और शाम अल्टरनेट आपका चलेगा, सुबह प्री तो शाम मेंस और सुबह मेंस तो शाम प्री, रोज दो क्लास ये होनी है आपकी। सब सारी लिंक्स मिल जाएंगी, कल से क्लासेस चालू हो जाएगी प्रॉपरली इसी तरह से सुबह दस बजे अपने वाले पे और आठ बजे यहाँ पर Unacademy Indradhanush पे। इसके अलावा स्पेशल क्लास होंगी, वहां पर कोई डाउट सेक्शन चाहिए, कॉल सेशन जो होते हैं आपके वो स्पेशल में चलते रहेंगे। ये दोनों क्लासें पक्की पक्की यूट्यूब पे चलती रहेंगी, चिंता ना करें। और SSC की ट्रिग्नोमेट्री वगैरह की जो बात हुई थी वो भी हम यूट्यूब पर ही डाल देंगे, तो अपने टेलीग्राम ग्रुप में पूरा आपको लिंक और इन्फॉर्मेशन सारी चीजें बता दी जाएंगी, ठीक है। SBI clerical, SBI clerical prelims और आईबीपीएस पीओ मेंस। अब बच्चे कुछ पूछेंगे एसबीआई पीओ मेंस की कब कराओगे, तो आईबीपीएस पीओ और एसबीआई पीओ का सिलेबस सेम है, तो एग्जाम के नाम के टेंशन ना लें आप वो।
ठीक है। सेम है।
और पीओ मेंस है तो पीओ मेंस दोनों का वही सिलेबस चलेगा, वही लेवल चलेगा, तो उसके लिए परेशान ना हो। और एसबीआई पीओ मेंस तो अभी भी जनवरी में होना है, तो अभी से उसकी टेंशन के ले रहे हो, इस महीने सत्ताईस छब्बीस तारीख को पेपर है, उसकी टेंशन ज्यादा लो। सुमित सर SSC सीजीएल के मैथ्स पीवाईक्यू कराइए।
रॉबर्ट कह रहे हैं सर हाँ तो मैथ्स के भाई इसमें लाएंगे ना फ्री क्लास में, मैंने बताया था इस महीने नवंबर में जो आपकी फ्री क्लास चल रही है सुबह आठ बजे वाली, इनको हम करने वाले हैं ऑल्टरनेट, रीजनिंग और मैथ्स, रीजनिंग और मैथ्स, रीजनिंग और मैथ्स सब कवर होगा। अर्थमेटिक का जो बैच चल रहा है उसे बैंकिंग मैथ्स कवर हो जाएगा बड़े आराम से, मतलब अर्थमेटिक का पोर्शन तो पूरा हो जाएगा, लेकिन डीआई क्या होता है, अपन अर्थमेटिक में उस लेवल की नहीं पढ़ते हैं जो बैंक में आती है। सर SSC में देखा होगा अपने डीआई बहुत, मतलब बहुत ईजी लेवल की आती है, बेसिक मतलब डीआई का अगर मैं बताऊं ना इंट्रोडक्शन क्या होता है, बस वही आता है। तो अब बिल्कुल एकदम बिल्कुल बेसिक वाला भाई, थोड़ा सा पूछ लिया परसेंटेज क्या है या इसका इसका रेशो क्या है, ऐसी बातें पूछता है।
एलिमेंट्री, एकदम एलिमेंट्री है।
तो वो आप डीआई बैंक वाली टच नहीं कर पाओगे, ये तो बात फैक्ट है। लेकिन बाकी जो टॉपिक है लाइक एसआईसीआई है, प्रॉफिट एंड लॉस है, ये सब बातें आपकी बहुत बढ़िया से हो जाएंगी। SSC और बैंक के लेवल की बात की जाए तो SSC की मैथ थोड़ी अच्छी आती है। अगर आपने SSC का सिलेबस कर लिया अर्थमेटिक का, तो बैंकिंग के अर्थमेटिक के सवाल आप ठीक से कर पाओगे। थोड़ा डिफरेंस उनमें यही है कि SSC क्वेश्चन पूछता है कंसेप्चुअल, बैंकिंग में आते हैं बेस्ड ऑन कैलकुलेशन, कि डेटा काफी बड़ा होगा, थोड़ा मल्टीप्लाई डिवाइड करने में टाइम बहुत लगने वाला है।
अब चेंज हो गया सर, अब वो भी बदल गया सर, पूरा बदल गया।
अभी हाँ वो पूरा कंसेप्चुअल भी डाल दिए इन्होंने, पर उनका फोकस आज भी सर वही है कि कैलकुलेशन टिपिकल आती है। SSC का डेटा
वेरिएबल कर दिया सर दो साल से, दो वेरिएबल नंबर्स डालने बंद कर दिए इन्होंने अरिथमेटिक में। अब X Y P Q Z सारा वेरिएबल, ताकि बच्चा डर जाए।
okay
अब अरिथमेटिक डराने वाली ज्यादा आ रही है यहाँ पे, नंबर्स गायब ही कर दिए इन्होंने।
ठीक है ठीक है, तो वो डायरेक्ट उसमें वो भी नहीं कर सकता ना कि इससे मैंने काट दिया, इससे मैंने नौ से काट दिया, ग्यारह से काट दिया।
ट्रिक लगाना, सेटिस्फाई करना सब बंद करवा दिए। वो डाल रहा है कि टाइम उसका पी क्यू स्क्वायर था, उसका क्यू माइनस पी था, तो बताओ उसका कितना, ऐसे खेल रहा है पूरा वो बैंकिंग अरिथमेटिक।
ओके ओके ओके, पूरी कहानी को चेंज कर दिया।
तो अब वो, हाँ, अब वो ऑप्शन सेटिस्फाई वगैरह सब बंद हो गया, बिल्कुल ही लेवल हटा दिया वो सब इन्होंने, कैलकुलेशन बिल्कुल ही बंद। प्रीलिम्स में सिंप्लीफिकेशन के पांच
बाकी ये है कि बैंक काफी इनोवेटिव है, काम काफी अच्छे करता है ये, मतलब बैंकिंग हाँ।
मजा आ रहा है इसलिए बैंकिंग मैथ में बहुत इनोवेशन डालते हैं लोग लगातार।
सही सही है सर, बहुत बहुत बढ़िया।
फिर पैटर्न अलग अलग बना दिए, जैसे अर्थमेटिक डायरेक्ट नहीं पूछ रहे अब, कोई क्वेश्चन देके बीच में दो फिलिंग स्पेस डाल दी कि इसमें फिलर्स में क्या क्या पॉसिबल वैल्यूज बन सकती हैं, डायरेक्ट अर्थमेटिक देना बंद कर दिया।
राइट।
तो ये काफी इनोवेटिव हो गया है यहाँ पे काम।
और SSC हमारा सेम चल रहा है सर।
हाँ।
उधर वाले मतलब बहुत चेंज वेंज को नहीं मानते हैं, वो कह रहे हैं जो चल रहा है वो ठीक है, बढ़िया चलने दो।
अब सर क्या सर आप सर चेंज जब किया तो क्या ही चेंज किया, देखो ना सर पूरा तो पूरा सिस्टम चेंज किया उन्होंने, पेपर नहीं सिस्टम चेंज बदल दिया।
वो किया है लेकिन क्वेश्चंस का वेटेज उनका आज भी वही सेम कहानी है, वैसी चलती है, वही बातें होती हैं।
जी।
सर एक शिवा बच्चा पूछ रहा है कि बैंकिंग में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आते हैं कि नहीं आते?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। उससे आपको आइडिया लग सकता है, हिंट्स मिल सकती है, मगर हाँ, बाकी क्वेश्चन वैसा नहीं होता जैसे SSC में होता है ना कि यार ये 2013 में भी आया था ऐसा, और उसमें खाली ये 10 का 90 का बस ये 70 लिखा हुआ है यहाँ पे, बाकी पूरा क्वेश्चन पैटर्न सेम है, या ये क्वेश्चन बार-बार रिपीट होता है, ट्रेडमार्क क्वेश्चन है, ऐसा कुछ नहीं होता बैंकिंग में।
हाँ, लगभग क्या होना चाहिए?
ये और यही बैंकिंग की स्पेशलिटी है, हमेशा क्वेश्चन बदल देंगे वो लोग।
राइट। और उसके लिए बच्चों जिसकी कंसेप्ट क्लियर है, जिसके बढ़िया से अप्रोच है, वही कर सकता है, मतलब रटने वाला कोई खेल नहीं है।
दोस्तों अब यार SSC बैंकिंग की अपन लोग कंपैरिजन करना वो कोई मतलब मेरे को लगता नहीं है उससे अपना कोई मोटिव सॉल्व होता है कि किसमें क्या होता है, किसमें अपने को जो पढ़ना है वो अपने को पढ़ के काम चलाना चाहिए। सर SSC ऐसा है या बैंकिंग ऐसा है, उससे कोई फायदा नहीं है। वो सब मतलब यार वो यूट्यूब के लिए क्लिक बेट्स अच्छे होते हैं, अपने को पढ़ाई से मतलब है, जो अपने को तैयारी करनी है वो पढ़नी चाहिए, बाकी तो ये कंपेरिजन से क्या हो जाएगा, है ना।
तो बच्चों आप सर की भी फ्री क्लास पढ़ सकते हैं, हमारी भी फ्री क्लास पढ़ सकते हैं, यूट्यूब पर भी क्लास मिलती हैं, स्पेशल क्लास भी होती हैं, और इवन प्लस कोर्स को भी, पेड कोर्स को भी आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। उसका भी पूरा मतलब बढ़िया फैसिलिटी आपको मिल रही है कि रेगुलर बेस पे आप उन चीज़ों को भी लगातार ट्राई कर पाएँ, उन पर भी काम कर पाएँ।
और मॉडरेटर्स जो भी हों और टीम से जो लोग हों उनसे रिक्वेस्ट है, जहां भी अभी ये लाइव स्ट्रीम चल रही है, अगर हो सके तो पिन मैसेज में, अ, 6 नवंबर वाले टेस्ट की लिंक्स डाल दीजिए, बच्चे मांग रहे हैं तो अगर उसकी लिंक डाल के पिन कर सकते हैं अभी चैट में टॉप पे, तो that would be great. Thank you so much, thank you so much ma'am. तो दोस्तों अभी आपके लिए लाइव चैट में यहाँ पर ऊपर पिन मैसेज में आ जाएगा, अ, अभी आपकी लिंक आ जाएगी, जो आप लिंक मांग रहे हैं ना वो लिंक अभी आपको ऊपर शो होने लग जाएगी, ब्लू कलर की एक वहां पे स्ट्रिप बनेगी और उसमें आपको लिंक दिख जाएगी, तो आप वहां पर जाके एनरोल कर लीजिएगा 6 नवंबर के टेस्ट की, ठीक है। हाँ विकांशु, बस अभी अभी बस 2 मिनट दीजिए, टीम काम कर रही है, टीम उस पर आपको लिंक दे देगी, जहां अभी जहां भी जिस चैनल पे देख रहे हैं ऊपर लाइव चैट में आपको 6 नवंबर वाले टेस्ट की लिंक मिल जाएगी, तुरंत एनरोल कर लीजिएगा आप, ठीक है। देखो लिंक आ गई है, Unacademy Indradhanush पर मुझे दिख रही है, बाकी चैनल्स का तो Unacademy Indradhanush वाले जो बच्चे हैं जो वहां पर बैठे हैं उनके लिए लिंक पिन हो गई है, I can see. तो अगर आप, अ, दूसरे चैनल पे Unacademy पे दी बैंकर्स और Bank Pro पे भी शायद लाइव है अपन लोग अभी, अगर वहां पे लिंक आ गई तो गुड है, अदरवाइज इंद्रधनुष पर ऊपर ऊपर पिन मैसेज में दिख जाएगी आपको, देख लीजिएगा। पेज not found आ रहा है, ऐसा होना तो नहीं चाहिए दोस्त।
ये सर मैं देख रहा हूँ टेस्ट के बाद में ना, टेस्ट के बाद में उसके अंदर लिखा हुआ आ गया कि don't miss वो एनी अपडेट। हाँ अब ठीक से आ गया सर, ये नया लिंक आया है एकदम ठीक है।
हाँ, नया लिंक आ गया है, इसको रिप्लेस कर दीजिएगा प्लीज एडमिन्स। हाँ रिप्लेस कर दीजिएगा पुराने लिंक को पिन मैसेज में। अब हो गया लिंक से, प्लीज चेक कर लीजिए दोस्तों। हर्षल सर कैट 23 के लिए क्वांट के लिए सजेशन दीजिए। कैट 23 के लिए देखो यार, कैट 22 तो अभी मैं भी देने जा ही रहा हूँ, इस बार ट्राई करने जा रहा हूँ, क्या है कैसा आता है पेपर। बाकी कैट का पैटर्न देखो, क्वांट का ऐसा है कि जो चेंजेस आ रहे हैं नजर, जैसे अभी ये 40 वाला सिस्टम लेकर आए हैं कैट का, तो मेन बात वही है कि कैट क्वांट के लिए देखो बेसिक में ये है कि अर्थमेटिक का वेटेज कैट ने बढ़ा रखा है 2-3 साल से, पता नहीं अर्थमेटिक से गजब का प्यार हो गया कैट को। पहले ज्योमेट्री बहुत आती थी, अभी अर्थमेटिक अच्छी खासी आ रही है, तो थोड़ा सा अर्थमेटिक पर फोकस कर लो और जितना हो सके चैप्टर्स को कनेक्ट करके पढ़ो। कैट के लिए मेरा एक पर्सनल सजेशन बता रहा हूँ मैं आपको, मैं तो जैसे क्योंकि हर साल देखकर देख आता ही हूँ, देख के क्या होता है कैट में, इस बार भी देख के आऊंगा और बताऊंगा आपको, पेपर भी करवाऊंगा कैट का मैं आके उस दिन जो भी आता है इस साल का। कैट में जब भी तैयारी कर रहे हो तो इंडिविजुअल चैप्टर की प्रैक्टिस मत करो। हालांकि बैंकिंग वालों को मैंने मना कर दिया अर्थमेटिक के लिए, ये अपने एग्जाम्स के लिए ठीक नहीं है, स्पेशली कैट के लिए तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आपको होता ही है कि वहां पर टाइम बहुत कम है कैट में, क्वेश्चन 20 के आसपास है और कोई भी टॉपिक डायरेक्ट नहीं पूछ रहा है वो आपसे कि प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन डाल दिया, वो प्रॉफिट है वो लॉस है तो उतना क्या होगा क्या नहीं होगा, ये नहीं पूछ रहा है वो। वो क्या करेगा, ढूंढ के एक वेरिएबल डालेगा कहीं से किसी एज वाले क्वेश्चन से, फिर एज वाले क्वेश्चन का यूज करेगा प्रॉफिट लॉस में, या किसी परसेंटेज का यूज करेगा मिक्सचर में, फिर मिक्सचर से बोलेगा कि ये जो वेरिएबल आ रहा है इसको डाल दो एसआईसीएम में। तो वो मिक्सिंग अब बहुत करता है, तो इसलिए हो सके तो मिक्स प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करना शुरू करो। और सृष्टि आप, क्योंकि अगर आप मेरे से पूछ रहे हो तो अगर आप जीरो टू इन्फिनिटी एक्सेस कर सकते हो that would be great, क्योंकि कैट में उससे भी लास्ट ईयर क्वेश्चन आए हैं, जो मेरा बैंकिंग वाला अर्थमेटिक का बैच है ना, उसको मैंने इतना डीपली पढ़ाया हुआ है ना कि उसमें कैट के ऊपर मुझे डायरेक्टली क्वेश्चन आए थे लास्ट ईयर भी उससे। अगर हो सके तो उसको एक्सेस कर लो, वो 65 क्लासेस का कोर्स है उसको खत्म कर लो अगर हो सकता है आपसे तो, अगर आपके लिए एक्सेसिबल है प्लस कोर्स मेरा, तो वहां पर जाके उसको फिनिश अप कर लो, that would be great help. और इसके अलावा प्रैक्टिस में यही बोलूंगा, सिंगल चैप्टर मत करो कभी भी, उसमें से कर रहे हो बस, फिर कोई टेंशन नहीं है, वो कवर कर लो, हो जाएगा कवर। ज्योमेट्री थोड़ा अलग से प्रैक्टिस कर लेना, that's it. इसके अलावा कैट में बाहर से सिलेबस है नहीं उसके अलावा ज्यादा।
तो सर वाइंड अप करें सर अभी अपन, काफी हो गया इस बारे में अपना।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो ठीक है बच्चों, SSC और Bank ये आपने जो फ्री क्लास होती है आपने इनके बारे में देख लिया, स्पेशल क्लास देख लिया, ये जो Unacademy का नया टेस्ट आया स्कॉलरशिप का, इससे आप हमारे पेड क्लास को भी एक्सेस कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में उनको पढ़ सकते हैं। ये सब चीज़ें मतलब उसमें तो बहुत सारे प्राइजेस भी हैं, तो उन प्राइजेस को भी आप लोग ग्रैब कर सकते हैं। एक अपॉर्चुनिटी आपके पास जिसे आप मिस मत होने देना।
ठीक है सर, कुछ और कहना चाहेंगे सर?
बिल्कुल यही बोलूँगा कि अब बस जल्दी से जल्दी, और जितनी भी आपकी जितनी बातें आ रही है सारी मेरे तक पहुँच गई भाई, टेंशन मत लो, भाई बोल रहा है मतलब करवाएगा, बात खत्म हो गई बस, ठीक है ना। रॉबर्ट क्या बोल रहे हैं? हाँ हो जाएगा, हो जाएगा, मैं मैंने बोल दिया ना, पीवाई पीवाईक्यूज करा दूँगा मैं आपको यूट्यूब पे, टेंशन ना ले, जितनी बातें आप लोगों की हुई है हम तक पहुँच चुकी है, बस हमारी बात भी आप तक पहुँच जाए कि क्लासेस का एडवांटेज लीजिए फटाफट, ज्यादा से ज्यादा एडवांटेज लीजिए क्लास का। सर ने जैसे बताया उनकी पाँच से छह क्लास हो रही है, मेरी यहाँ पर रात को आठ बजे क्लास हो रही है, फिर स्पेशल क्लासेस है, सर ने बताया उनकी सुबह आठ बजे स्पेशल क्लास होती है, मेरी जो स्पेशल क्लासेस होती है, तो फ्री क्लासेस का फायदा लीजिए। जो प्लस सब्सक्राइबर है वो प्लस सब्सक्राइबर प्लस वाले पढ़ाई कीजिए आराम से बढ़िया। तो इसका मतलब ये है कि यूट्यूब हो चाहे स्पेशल, इतनी सारी फ्री क्लासेस है, उनको अच्छे से पढ़िए, उसके हिसाब से प्रिपरेशन कीजिए, और एक महीने में चमत्कार नहीं हो सकते ये तो मान के चलिए, मगर हाँ मेहनत अगर करेंगे तो बहुत कुछ बदलाव जरूर हो सकते हैं एक महीने में, ये आपको मैं गारंटी से कह सकता हूँ इस बात पे। तो जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, फालतू इधर उधर की अफवाहें उन पर ध्यान ना दीजिए, क्योंकि सोशल मीडिया में तो ये सब होता रहता है। देखो सोशल मीडिया चलेगा ही तब जब मजा आएगा, मसाला आएगा, तो मसाले मस्ती से दूर रहिए, अपनी सादगी से भरा हुआ एकदम पौष्टिक जीवन जैसे जीते हैं ना, पौष्टिक आहार खा के जीवन जीते हैं, सादा जीवन, वो जीवन व्यापन कीजिए। एक डेढ़ महीने सिर्फ मेहनत पे ध्यान दीजिए, इधर उधर अभी अफवाहें खूब फैलेंगी, भाई एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगा, भाई ये कैंसिल हो जाएगा, भाई ये पांच दिन बाद इस बार नंबर रीचेकिंग हो जाएगी, ये सब बातें होंगी, मत ध्यान दीजिए, अपनी मेहनत कीजिए जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मेरी तरफ से आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। Let's crack it.
Okay दोस्तों, all the very best, thank you.